इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको पावर पॉइंट का क्लास करवाने जा रहा हूं इससे पहले भी पावर पॉइंट का पार्ट वन यानि की इंट्रोडक्शन पार्ट हमारे चैनल पे अपलोड कर दिया गया है और हमारे द्वारा एक नया गाइडलाइन जारी किया गया ह वैसे स्टुडेंट जो वेजानता के रेगुलर स्टुडेंट है उन्हें प्रतिक टॉपिक कंप्लीट होने के बाद पीडिएफ दिया जाएगा उसके लिए आपको वासप नंबर पे हाई लिख करके मैसेज करना है और दूसरी बात जो भी वीडियो अपलोड किया जा रह हैगा और तीन दिन के बाद वह वीडियो प्राइबेट हो जाएगा यानि कि जिन्हें भी वीडियो देखना है वह तीन दिन तक वीडियो को देखिए तीन दिन के बाद वीडियो आपको हाइड कर दिया जाएगा तो देदना करते हुए जल्द से जल्द वीडियो का मजा लिजिए क्योंकि free सिर्फ तीन दिन के लिए हैं तो चलते हैं हम अपने वीडियो में पिछला वीडियो में पावर पॉइंट के अंतरगत मैंने आपको बताया था पावर कोईंट का इंट्रोडाक्शन पावर क्या है कैसे उसमें काम करते हैं और आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे पावर पॉइंट का मीनु बार यानि की पावर पॉइंट में कौन कौन से मीनु होते हैं किस मीनु का क्या काम है और भी बहुत कुछ तो सब्सक्राइब करें और अधिक से अधिक से यहां दोस्तों तो हमारा चैनल का नाम वेदानता कंप्यूटर इंस्टिट पाली गंज और आज का जो वीडियो हम लोग देखने जा रहे हैं वह है पावर पॉइंट तुथाउजेंट थाटिन पाट टू इससे पहले पाट वन बताया था डिस्क्रिप्शन लिंक में या फिर हमारे चैनल पे जाकर के पाट वन देख सकते हैं जो लोग नहीं देखें तो आज जो हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं वह है पाट टू और पाट टू में हेडिं थर्मनिल क्या होता है एंड शो आज हम लोग देखने वाले हैं मीनू बार आप पावर कॉइंट तू थाउजेंट थाटीन जिसके अंतरगात सबसे पहला जो मीनू आता है मीनू बार में वह होता है फाइल मीनू दूसरा जो मीनू आता है उसका नाम है होम मीनू तीसरा मीन का नाम है २ाइंट डा लास्ट वर ET लुम यहां पर आप देख सकते हो ठोटल नौ अपको दिखाई दे रहा है और यहुम्हीं को प्राइमरीमिन क्या होता है वैसा मीनू जो हमेसा मीनू बार में दिखाई دे उसे मीनू बार कहते तो अभी हमने बताया कि मीनू बार में वैसा मीनू जो हमेशा दिखाई दे एक दम रेगुलर्ली रहेगा ही रहेगा तो वैसे मीनू को प्राइमरी मीनू कहते हैं और वैसा मीनू जो कुछ इंसर्ट करने के बाद आए और फिर चला जाए तो वैसे मीनू को एडिसनल मीनू कह लोग देखे प्राइमरी मीनु और स्क्रीन पर आपको दिख रहा हычно न्हों प्राइमरी मीनु होता है जब्टैनाल ब्हुता है अब कोस्छेंण की अडिसनल मीनु कोन कोन होता है तो देखे अडिमरी मीनु सिरफ तीन होता है पालाbard मेनू दूसरा के लिएजाइन मेनू एंड तीसरा ले आउट मीनु शिर्फ यहीं तीनों मीनु को एडिसनल मीनू भॉला जाता है जो की कि इंजरट को इंसर्ट करने के बाद आता है यदि हम ओब एड्री इंसर्ट नहीं करेंगे लिए अ करते यदिदी मीनू memb नाम याद आ गया होगा आप देख लिए होगे अब चलते हैं हम लोग किसी भी वीडियो को आप लाइक करेंगे तो हमें अच्छा लगेगा कि आपको वीडियो पसंद आ रहा हो तो अब हम लोग चलते हैं Power Point को Start करेंगे और देखेंगे कि Power Point में Menu बार की अंतरगत वो सभी Menu आँ या नहीं है और किस Menu के अंतरगत कौन-कौन से भीकलब मौजूद है किस भीकलब से किस Option से क्या काम करते हैं जैसा कि पिछला वीडियो में मैंने बताया था कि किसी भी प्रोग्राम को खोलने के लिए Windows की दबाते हैं और ये वाला जो पिक्चर दिख रहा है न ये वाला ध्यान देंगे हाँ पे ये वाले पिक्चर को ही है ऐसा ही तस्वीर को Windows बोला जाता है तो कीबोड में भी ऐसा एक बटन होता है इसी बटन को दवाना है दवा दिये जो प्रोग्राम को ओपन करना है तो हमें खोलना है पावर पॉइंट तो मैंने लिख दिया पावर पॉइंट इंटर दवा दिया जैसे ही इंटर दवाया हमारे पास PowerPoint खुल गया है और इसके बारे में part 1 में बताया गया है तो ज्यादा चर्चना करते हुए direct हम लोग open कर देते हैं क्योंकि इसके बारे में part 1 में बताया गया है यदि नहीं देखे हैं part 1 तो आप देखिए यदि पसंद आया like कि लिए अब हम लोग को यहां पर फिलाल देखना है कि मीनू अबर कहां पर वाई तो सबसे उपर वाला को हम लोग बताया था टाइडल बार उसके नीचे मीनू बार यह वाला को रीबन सब से नीचे जो यहां पर आपको औरेंज कलर का दिख रहा होगा यह वाला option इसको status वार यह सब को ब तो पहला फाइल मीनू दुसरा हूम इंसर्ट दिजाइन ट्रांजीशन एनिमेशन स्राइट सो रिवीव और नौ मीनू है ना यह नव मीनू को प्राइमरी मीनू बोला जाता है और इसके बाद वाला तीन एडिस्टनल मीनू होता है जो की पहले से नहीं होता है जब हम कुछ लाएंगे तो आएगा नहीं लाएंगे नहीं आएगा जैसे कि यह एक प्लेस ओल्डर है जिसे वर्ड आयट भी बोला जाता है अब देख सकते हैं वो भीव तक है लेकिन हम कुछ लाते हैं और लाने के लिए इंसर्ट मीनू का इस्तेमाल करते हैं तो लाने के लिए इंसर्ट मीनू का उप्योग करते हैं तो हमने इंसर्ट मीनू में क्लिक किया और क्लिक करने के बाद यहां से कुछ भी लाई जैसे कि हम टेबल लाते हैं तो आप देख सकते हो टेबल लाते ही वहीव मीनू के बाद दूग मीनू हो गया है दो मिनू एड हुआ है एक का नाम डिजाइन और एक का नाम ले आउट तो यह दोनों एडिशनल है एडिशनल मतलब अतिरिक्त पहले से तो था नहीं जब हम टेबल को लाए तो आया टेबल को मिटा देंगे तो चल जाएगा नहीं है देख सकते हो भी तक है इंसर्ट में कर दिए देखिए सब्सक्राइब नाव यादि हमारे चैनल को सब्सक्राइब दिए यह एक तस्वीर हम ला है फोटो ला है तो पिक्चर लाने के बाद भी आप देख सकते हो भीव के बगल में फॉर्मेट आ गया है तो यह फॉर्मेट भी एडिस्नल मिनू है लाए है तो डिलीट कर दिए पिक्चर को तो देख सकते हो फॉर्मेट में गया हो गया है तो इसी तरह से हमने सीखा कि पावर पॉइंट 2013 में मीनू बार के अंतरगत कौन-कौन से मीनू होते हैं तो आसा करते हैं आपको वीडियो समझ में आ रहा हो अब पावर पॉइंट में पढ़ना प्रिंट शेयर एक्सपोर्ट क्लोज यह सारा अपसन जो है ना पहले से पढ़ा हुआ है मैं स्वर्ड में पढ़ा गया था एक्सल में पढ़ा गया था किसी डॉक्मेंट को सेव कैसे करते हैं खोलते कैसे हैं सेव एज क्या होता है प्रिंट क्या होता है क्लोज क्या होता है तो इस वीडियो में हम लोग स्टार्ट करेंगे home menu से जैसा कि आप सब को पता होगा कि जिस menu में click करेंगे उस menu का भी गलप अ-screen पे दिखाई देता है पहला दूसरा तरीका है कि जिस menu के नीचे में line नहीं रहेगा देखिएगा यहाँ पे line नहीं है बाकी सब के नीचे line पा रहा हुआ देख रहे है सब के नीचे है लेकिन home के नीचे नहीं है इसका मतलब हुआ कि अभी मेरा यह सब जो option दिख रहा है home menu का option है मैंने design पे click कर दिया तो अब आप देख सकते हो home के नीचे line है insert के नीचे भी line है लेकिन design के नीचे line नहीं है इसका मतलब यह सब जो option दिख रहा है आपको यह सारा option design menu का है मैंने animation पे click कर दिया अब देख रहे हो इसब options जो आ रहा है ने यह सब तो यह सब options किसका है animations menu का तो जब कभी भी जिस menu में click करोगे click करने के बाद कुछ options नीचे आता है इस options को tool या ribbon बार बोलते हैं और ribbon को show करने के लिए control plus f1 दवाते हैं control plus f1 तो I think आप menu समझ गह होंगे तो आप बताए कि फिलाल अभी कौन सा menu खुला हुआ है तो देखेंगे कि किसके नीचे line नहीं है तो line तो slide show के नीचे नहीं है इसका मतलब slide show menu खुला हुआ है insert menu click कर दिये insert के नीचे line नहीं है इसका मतलब insert menu खुला हुआ है design में click कर दिये तो design के नीचे line नहीं है इसका मतलब design menu खुला हुआ है तो I think आपको clear होगा अब चलते हैं मीनु बाई मीनु हम लोग अध्यान करेंगे किस मीनु में कौन अप्संस होता है और किस अप्संस से क्या होता है तो देखते हैं सबसे पहला होम मीनु तो जैसा कि अभी बताए हम जिसके नीचे लाइन नहीं है वह मीनु खुला हुआ है तो होम मीनु को होम मीनु जो है अभी आणटू करते हैं समझ में आ रहा होगा नेक्स चलते हैं यह आगी की ओर तो हम मीनु में मैं जैसे ही क्लिक किया अभी फिलालches तो मैंने क्लिक कर दिया वहान ख्ला हूवा है अभाल मीनू के अंतर क्लिक कर दिक निदेंगे अन्तरगत के अंतरकत आपको टोटल नीचे कुछ अप्सन दिखा देता देख रहा है एक दो तीन चार पांच छो और भी इससे लाइन पर हुआ है एक दो तीन यहां से लाइन चार एक लाइन यहां पर पांच और एक लाइन यहां पर छो यानि कि Home होम मीनू को होम मीनू इज डिवाइड़ इन्टू सिक्स सब मीनू क्लियर है होम मीनू को कितना भाग में बाटा गया है छो सब मीनू में बाटा गया है क्लियर है होम मीनू को कितना छे सब मीनू में बाटा गया है वासा करते हैं आपको समझ में आ रहा होगा देख रहोंगे पहला जो है उसका नाम है हम मीनु में चलते हैं पहला का नाम clipboard, दूसरा का नाम slide, तिसरा का नाम font चौथा का नाम paragraph और पाचमा का नाम drawing और छठा का नाम editing और ये छो जो sub menu है किसका है हम मीनु का प्रतेक sub menu में नेक्स्ट हम लोग देखते हैं प्रतेक sub menu में each sub menu has different numbers of tools यानि कि प्रतेक sub menu में बिभीन संख्याओं में tools मौजूद होते हैं clear है प्रतेक sub menu में बिभीन संख्याओं में tools मौजूद होते हैं तो आप लोग अपने से सोचिए answer किए और बताइए कि clipboard sub menu में जितना option है न यह सारे options को हम लोग बोलते हैं tool तो clipboard में कोई पूछे कि MS powerpoint के clipboard sub menu में कितने tools हैं तो देख सकते हो एक का नाम paste, cut, copy, format printer तो clipboard sub menu के अंतर गाते चार टूल slide sub menu के अंतर गाते चार टूल सिदह याद रखना concept जितना option उतना tool clear है जितना option उतना tool तो देखे हम लोग clipboard में चार टूल, slide में चार टूल, लेकिन font में जाते हैं तो बहुत सारा है एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, तस, ग्यार, बार, तेर, इसका मतलब font sub menu के अंतर गात total number of tools 13 है फिर उसी तरह से आगे बरेंगे paragraph में तो इसमें भी आपको बहुत सारा दिख रहा होगा देखे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यार, बार, तेर, तो जैसा font में तेरा, paragraph में भी तेरा उसी तरह आगे आते हैं, drawing में, तो इसमें भी बहुत सारा tools है, editing इसमें भी tools है, तो जितना sub menu है, प्रतिक sub menu में, अलग-अलग संख्याओं में tools होते हैं, तो आसा करते हैं, यह वीडियो यहां तक समझ में आया होगा, तो हम लोग इस वीडियो के मात्यम से, और यह series लागातार आगे की और बरते जाएगा, प्रति दिन आपको powerpoint का एक वीडियो मिलेगा इस चैनल पे, और इसके साथ ही साथ, आपको नए student के लिए भी वीडियो प्रति दिन अप्लोड किया जाएगा, तो आप अपने इच्छान उकुल वीडियो को द यह थे, प्रति दीन इंटरनेट संबंधित वीडियो अप्लोड किया जाता है, जो कि हमारे जीवन में काफी महत्वर रखता है। प्रतेक काम इंटर्नेट से किया जाता है तो इंटर्नेट संबंदित कैसे फर्म भरना है कैसे अधार का डाउनलोड करना है और यहां से भी आप प्रति दिन एक नया नया टॉपिक पर नया नया वीडियो आपको फ्री आप कोस्ट मिलेगा तो हमारा दूसरा चैनल यानि नया चैनल वेदानता ओनलाइन स्पालिगंज को भी सब्सक्राइब कर लेंगे तापकि आपको नया नया टॉपिक पर अध्यन करने को नया नया मुद्दा मिलता रहें तो अब आगे चलते हैं हम लोग मीनू बार को डिल कर रहें थे मीनू बार कि अध्यां हम बताएंगे एक के बारे में और काफी इंट्रेस्टिंग है तो अब हम देखता है क्लिबोड के अंदर गा टोटल चार अपकेंशंस काफीपैस्ट ऑर फॉर्मेट पेंटर जिसमें से फॉर्मेट पेंटर का उप्योग सबसे सिंपॉटेन्ट है बाकी cut, copy, paste या 3 options के बारे में हम लोग शुरू से ले करके अभी तक परते आ रहे हैं तो format painter काफी important topic है यदि इसको आप समझ गया है तो video editing काफी असान हो जाए तो जैसा कि हमने बताया कि clipboard sum menu के अंतरगा total 4 tool होते हैं पहला का नाम cut, दुसरा copy, तिसरा paste और चौथा format painter तो अब हम लोग यहां पर यह चारों का उपयोग देखेंगे कि यह चारों का use क्या है जिसमें से हम लोग सुरू से पढ़ते आ रहे हैं cut copy paste के बारे में तो I think क्या है आपको पता होगा सबसे ज़्यादा important है format painter अभी हम लोग करके देखेंगे कि होता क्या है और इसका shortcut की भी यहां पर काम करता है तो फिलहाल cut copy paste को एक वार रिभाइस कर लेते हैं जैसे कि यहां पर लिखा हुआ है वेदानता computer institute हम चाहते हैं कि यही टेक्स्ट नीचे भी आ जाया यानि की दो जगह पर तो सबसे पहले इस टेक्स्ट को select करके copy कर लो copy कर लिए copy हो गया copy करने के वाद आपको प्रतीत नहीं होगा कि copy हुआ या नहीं हुआ तो copy पर बस click कर दे रहा है मेरा copy हो गया और दूसरा paste पर जाके click करेंगे देख सकते हैं कि एक से दो हो गया पर करके इसको हम नीचे लाके रखिए तो एक ही चीज का copy paste इसको बोलता है तो cut paste का यहाँ पर प्योग नहीं होता है copy paste का प्योग कर सकते हैं copy paste करने के लिए फिर से एक वार सबसे पहले अच्छर को चुनेंगे अच्छर को भी चून सकते हैं नहीं तो place holder को भी चुन सकते हैं चुनने के बाद copy पर click दवारा paste पर click देख रहे हैं दो हो गया पकड़ के निचला दिये यह हुआ प्रोसेस नमबर एक दूसरा प्रोसेस डारेक्ट अच्छर को चुनेंगे या placeholder को चुनेंगे जिसे copy करना है और keyboard से control के साथ c बटन को दबा देंगे control के साथ c उसके बाद control के साथ भी देख सकते हैं आ गया है और तिसरा तरीका है जिस placeholder को आपको copy करना है चुप चाप उसको चुने के control d दबा दो direct duplicate हो जाता है तो तीन तरीका बताया गया पहला control c, control v, दूसरा copy paste यहां से और तिसरा direct control d इसका मतलब duplicate तो यह सब हम लोग पहले से जानते हैं यदि नहीं जानते हैं तो भी हम revise करा दिया है अब देखते हैं यहां पर कि यह format painter का क्या काम है और कैसे काम करता है ध्यान से देखेंगे काफी important topic है format painter का main काम है किसी अच्छर के style को फिर से एक बार किसी अच्छर के style को किसी दूसरे अच्छर में लागू करने के लिए फिर से किसी अच्छर के style को किसी दूसरे अच्छर में लागू करने के लिए format painter का उपयोग करते हैं एक जामपल देखते हैं यहां पर देख सकते हैं दिखाई दे रहा होगा नंदन राज लिखा हुआ है और यहां लिखा हुआ लाइक आवर वीडियो उपर में देख रहे हैं लिखा हुआ है वेदानता कंप्यूटर इस्टिट मेरा इच्छा किया कि जिस स्टाइल में वेदा में वेदानता लिखे हैं उसी style में नदराज के स्टेप अबिव शी देखिएगा सबसे पहले जीश इस style को आप लेना चाहते हैं तो हम इसमें से कौन से style लेना चाहते हैं लाइक और वीडियो का वेदानता कंप्यूटर इंस्टियूट का जैसा कि हमने बताया कि इसी style को इसमें लगाना है तो सबसे पहले इस style को चुल लो अच्छर को चुल लो जिसमें style लगाया हुआ है तो हमने अच्छर को यहां से चुल लिया जरूरी नहीं है कि पूरा चुलेंगे किसी एक अच्छर को चुल लो दो अच्छर को चुल लो जि चूल लेना है फिर से सबसे पहले अच्छर को चूल लिए दूसरा फॉर्मेट पेंटर पे क्लिक कर दिए और तीसरा अच्छर को चूलेंगे जिसमें हमें अस्टाइल डालना है स्क्रीन पर देख रहा होंगे और आप कुछ सीखे भी होंगे कंट्रोल जेट दवा देते हैं वापस है क्लियर है तो सबसे पहला फिर से एक बार अच्छर को चूलेंगे स्टेप नमबर वॉन स्टेप नमबर टू फॉर्मेट पेंटर पे क्लिक करेंगे और स्टेप नमबर दूसरा तरीका देखते हैं फिर से माल लिया जाए कि हम यहां से इसका नंदन राज कर दिए अब हम चाहते हैं कि जिस कलर में लिखा हुआ है ना जिस स्टाइल में लिखा हुआ है स्टाइल भी हाँ कुछ तो आपको दिख रहा होगा अलग है तो इस इन को हम चुने अब रचाल में लायक वारीडियो हो जहाएं तो अभी जैसा कि बतायाँ जिस्सस टायल को लेना है अच्छर स्टाइल को लेना है उसको हम चुन लिए और यहां पे जो लिखे हैं न यहीं चीज को आपको प्रेस कर देना है स्टाइल लगाना है अच्छर को चुन लिए अब चुनने के बाद कंट्रोल सीप्ट भी दवा देंगे कंट्रोल सीप्ट भी कुछ चैंजिंग दिखा आपको इसी को बोलते हैं फॉर्मेट पेंटर फिर से एक बार चलिए अब जलते हैं इसके साथ जैसे की नीचे हम लिखे हैं कंट्रोल सीप्ट सी हम चाहते हैं कि इसका स्टाइल इसके तरह हो जाए तो सबसे पहले चुलनी है स्टेप नंबर एक कंट्रोल सीप्ट नंबर टू और इसको जिस कैसे पता चलेगा और होम मीनू को कितने भाग में बाटा गया और क्लिप बोड के अंतरगत कितने अप्सेंस होते हैं चारों अप्सेंस के बारे में हम लोग पर चुके हैं इसके बावजूद भी यदि आपको कोई समस्त्या लगे तो वाट्स अप या कमेंट सेक्षन के माध्यम से आप हमें संपर्ग कर सकते हैं तब तक के लिए धन्यवाद आप मेरे वीडियो को इंज्वाए किजिए ज्यादा से ज्यादा से शेयर किजिए ताकि हमें भी वीडि तरहे थे ताकिए ताकिए ताकिए